तो भाई आज हम चैलेंज वो करने वाले हैं, बीच में क्यों आ रहा है यार,
बीच में ना बोल।
भाई आज हम चैलेंज वो करने वाले हैं जो बहुत सारे दोस्तों ने हमें कमेंट सेक्शन में किए कि यार kite cutting plus kite flying test या फिर how to make kite या फिर how to fly kite. बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स किए कि how to cut kite. आज मैं जिनमें से एक वीडियो बना रहा हूँ, जिनमें से एक ऐसी वीडियो बना रहा हूँ, अगर तुम लोगों को तंग करना चाहते हो, किसी भी काइट फ्लायर को तंग करना चाहते हो, तो आज की ट्रिक आप लोगों के लिए, यकीन मानो इतना ज़्यादा परेशान होगा, इतना ज़्यादा परेशान होगा कि भाई घर से भागने पर मजबूर हो जाएगा। अब वो वीडियो क्या है, सबसे पहले तो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। बिग जरखी यहाँ पर आपको पता ही है, बिग काइट्स के हवाले से पता ही है, लेकिन ये हम आज नहीं उड़ाने वाले, हम उड़ाने वाले हैं छोटी काइट। और तंग कैसे किया जाता है वो अगली वीडियो में भी मैं बताऊंगा, लेकिन इस वीडियो में भी वो बताऊंगा। भाई अगर फॉर एग्जांपल एक मांझा, हल्का मांझा आप काइट के ऊपर चढ़ा देते हैं हवा में ही, तो उस मांझे का कुछ नहीं बिगड़ने वाला। मतलब ये कि ये मिनी काइट है और हम बिग काइट से अगर चैलेंज कर लेते हैं तो ये इतनी ज़्यादा हल्की है कि भाई आप का आपकी जो काइट है वो कटने वाली नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है कि वो कटे। उसमें वज़न होगा तो कटेगा ना। इसका सबूत अभी मैं आपको big kite versus mini kite नहीं बता रहा, अगर आपको ये चाहिए तो वो भी मैं आपको बताऊंगा। आप हम आज जो बताने वाला हूँ वो mini kite versus mini kite, इनमें से कोई भी काइट कटेगी नहीं, आपके सामने मांझे यूज़ करेंगे लेकिन कटेगी नहीं। होप के ना कटे, अगर कटती है तो लेट कट कटेगी, अगर नहीं कटेगी तो वो तो वेल एंड गुड, हमारा एक्सपेरिमेंट भी कामयाब हो जाएगा। तो आप बने रहें वीडियो में, तो जल्दी से अपनी वीडियो शुरू करते हैं, जल्दी से विदाउट टाइम वेस्ट के। काइट देख लो, काइट कितनी ज़्यादा छोटी है, काइट आपको पता ही है, ये मिनी काइट है, ये देख लो काइट बहुत ज़्यादा छोटी है, तो ये फ्लाइंग भी बहुत अच्छे तरीके से होती है, ऐसा नहीं कि फ्लाइंग नहीं होती।
मेरे मुंह जितनी है।
तो मैं जल्दी से फ्लाई करता हूँ। तो गाइस फाइनली आपके भाई ने तो अपनी मिनी काइट फ्लाई करवा ली है। छोटू की बहुत ज़्यादा मिनी, एक्स्ट्रा मिनी और फ्लाई नहीं हो रहा, तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, छोटू को बोलूँगा कि वहाँ से मांझा मेरा पकड़ और ऊपर ही डाल दे। छोटू ऊपर ही डाल दे और ढील देना शुरू कर दे, तेरी उड़ी जाएगी। इसका ये तरीका। अभी मुझे नीचे लाने दे, एक मिनट छोटू, और रुक जा ना, ये मेरे मांझे के ऊपर डाल देना ना, ये ले मेरा मांझा आ रहा अभी नीचे। अभी भाई देख देखते रहना होता है क्या, डाल दे डाल दे, अरे डाल लेना, अरे नमूने डाल दे, अब ढील देना शुरू कर दे। वो वो उड़ गई, उसकी भी उड़ गई, वो वैसे तो उड़नी नहीं थी लेकिन अब उड़ गई। अब भाई मज़ा काफ़ी ज़्यादा आ रहा है। इधर आ जा, पीछे आ जा और ढील पे ढील दे। वो देखो उड़ गई। ऊपर उठाने की कोशिश कर, ऊपर उठाने की, चलो दूर हो थोड़ा, मुझसे दूर हो और ऊपर उठाने की कोशिश कर, दूर हो जा भाई। पेचा यहाँ पर आ चुका है इस वजह से, थोड़ा उस साइड आगे चला जा और आगे चला जा।
दूर हो जा। हाँ अब उसकी उड़ी है। हाँ अब सही है, अब ज़बरदस्त हो गया। अब ढील दे थोड़ी, ज़बरदस्त, अब सही हो गया, ज़बरदस्त यार, ऐसी ढील देता रहे उड़ती जाएगी भाई। अब पेचा लग गया और अभी आप लोग देख सकते हैं ये कट नहीं रहा। अब उसकी सारा का सारा रीज़न वही है कि काइट दोनों की दोनों हल्की हैं, लेकिन कटने का नाम नहीं ले रही। ऊपर उठा, हाँ बस ठीक है। तो भाई सारा वही सिलसिला है। अब मैं देखो कहाँ पर हूँ, पेचा भी सही क्रॉस में जाकर लगा है, आपके सामने लगा है, लेकिन भाई रीज़न वही है। आप देख सकते हैं छोटू की काइट भी उड़ रही है, ऐसा नहीं कि उड़ नहीं रही, वो देख लो उड़ तो गई किसी ना किसी तरीके से, लेकिन भाई अब वही है, काइट कटेगी नहीं क्योंकि हमारे दोनों के मांझे बिल्कुल हल्के हैं। इधर आ भाई मेरे पास आ और कैमरा लगा, वो देखो छोटू की भी जा रही है ना, वो देख छोटू थोड़ी ऊपर उठा ना, हाँ वो देखो, वो देखो छोटू की काइट किधर चली गई यार, दूर जा चुकी है भाई। अरे भाई मसला वही है, मैंने आपको जो बताया ना साइंस, ये बिल्कुल वही वाली साइंस है। हल्के काइट होंगे, हल्की काइट मतलब कि हल्की काइट करके ना आप किसी बड़े से भी पेचा लगा लें, आपकी काइट कभी भी नहीं कट सकती। वो देख लो कहाँ तक जा, जा रही है भाई। ये पेचा लगा रहेगा, तीन घंटे भी लगा रहे ना तो वो कट ही नहीं सकता भाई। देखो कहाँ चला गया छोटू का काइट, कितने दूर चला गया, मेरा देखो कितने दूर चला गया, ढील पे ढील दिया जा रहा हूँ मैं। काइट उड़ती रहेगी, उड़ती रहेगी, दोनों उड़ती रहेंगी, लेकिन कट कटेंगी नहीं, कुछ भी हो जाए नहीं कटेंगी। अगर मैं बिग काइट, बिग काइट या फिर आड़े से या फिर तावे से भी लगा लूँ, जो भी बिग काइट है, मतलब अपनी छोटी काइट अगर उससे के साथ लगा लूँ, तो यकीन मानो कि मेरी काइट कभी भी नहीं कटेगी। इसी वजह से कह रहा था किसी को तंग करना हो ना भाई, तो ये वाली टेक्निक सबसे अच्छी है। छोटू अब देख कहाँ पर खड़ा हुआ है और उसकी काइट देख कितने दूर पहुँच चुकी है, मेरी देख कितने दूर पहुँच चुकी है। लेकिन भाई मसला वही है, मैंने पहले आपको समझा दिया कि काइट नहीं कटेगी, हम दोनों तंग पड़ जाएंगे। अभी तो दोनों की मिनी है, दोनों फ़ायदे में, लेकिन जब बड़े वाले से मैंने लगा लिया तो फिर वो तो भाई परेशान होगा। अब इनको उतारते हैं और देखते हैं कि पेचा किस तरीके से लगा और क्या सीन पार्ट चलता है। वो देखो कितना ऊपर गया है, छोटू की काइट इधर ही आ रही है, ये देख लो, ये मेरे हाथ में आएगी। इधर आना तू, छोड़ दे, ढील दे ना छोटू, ढील दे थोड़ी सी, मांझा निकाल ना, ढील दे ना, और ढील दे ना थोड़ी।
ये भाई ये देख लो, ये एक या दो बल आए हैं और पहले तो दूर से लगा हुआ था लेकिन अब पास से लग गया, क्योंकि अरे मेरी काइट कहाँ गई यार, उतार इसको। तो भाई ये होता है जब दो हल्की काइट आपस में पेचा लगा लें, या फिर एक हल्की काइट और एक भारी काइट, भारी काइट वाला परेशान हो जाएगा, किसी को तंग करना हो मिनी काइट उड़ा दो, सिंपल। होप के आपको आज का एक्सपेरिमेंट, ये एक्सपेरिमेंट ही है क्यों भाई छोटू? अगर आप लोग चाहते हैं बिग काइट से ये छोटी काइट का चैलेंज लगवा लूँ, ये छोटी काइट है, इसका साइज़ मैं बताऊँ आपको कितना है, इधर आओ भाई, इसका साइज़ ये वही है काइट, ऐसा नहीं कहना कि भाई भाई ने दूसरी वाली उड़ाई है काइट, मैं उतार रहा हूँ आपके सामने। और ये देख लो, क्योंकि आसमान से नहीं पता चलता काइट कितनी बड़ी है। ये देख लो, ये भाई आपके सामने काइट है, ये वही वाली काइट है। तो ये काइट भाई आप देख सकते हैं हल्की काइट है, बिल्कुल वेट नहीं है, किसी के साथ बेफिक्र होकर लगा लो, आपकी नहीं कटेगी, सवाल ही नहीं पैदा होगा आपकी कटे, चाहे वो ढील दे या खींचे, कुछ भी नहीं होगा।
मेरी काइट आज़ाद होगी।
ये देखो इसकी बहुत ज़्यादा छोटी है यार, एक्स्ट्रा मिनी है, ये देख लो, इससे काफ़ी ज़्यादा छोटी है, तो इस वजह से इसको खुद में फ्लाई होने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत।
भाई पहले ये काइट फ्लाई हो जाती थी, बारिश में पड़ी रही है और इसका पेपर
चल, ये काइट पहले फ्लाई हो जाती थी, बारिश में पड़ी हुई है, तो अब ये ख़राब हो चुकी है, अकड़ गई है।
अकड़ गई है।
तो ये सारा मसला मसाइल होता है भाई, ये आप चेक कर सकते हैं। होप कि आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। मज़ीद छोटू कुछ कह दे,
वीडियो को लाइक ठोक दो, काइट को लाइक ठोक दो, मांझे को लाइक ठोक दो।
बस कैमरा मैन को भी ठोक दो। इस काइट को ठोकना है, है? नहीं खैर कोई बात नहीं, इस काइट को ना ठोको, ठोकना है ठोक दो। अल्लाह हाफ़िज़।